हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड, संडे के दिन गुड़गांवा में बारह सेक्टर के पास एक बहुत बड़ी गौशाला है तो हमें अपने ग्रुप के साथ वहाँ पर जाने का मौका मिला। तो जब हम वहाँ गौशाला में गए और सच में मन को इतनी शांति मिली और इतना आनंद आया कि मैं आपको बता ही नहीं सकती। हम सबने, हमारे ग्रुप के सभी सदस्यों ने बड़े ही प्यार से गायों को गुड़ खिलाया और चारा खिलाया और देखो कितने प्यार से वो लोग खा रहे थे और बिल्कुल भी डर नहीं लगा। मैंने खुद अपने हाथों से उन्हें खिलाया और बड़ा ही मन को शांति मिल रही थी। और उसके बाद वहीं पर एक छोटी सी शॉप थी। अब हम इस शॉप के अंदर गए तो वहाँ देखिए, मैं आपको पहले दिखाती हूँ, वहाँ पर बहुत सारी मूर्तियाँ बनी हुई रखी थी, कुछ कैंडल्स और दिए वगैरह थे। ये देखिए, ये बहुत ब्यूटीफुल कलरफुल दिए थे और ये लक्ष्मी गणेश जी थे और ये सब बने हुए थे गाय के गोबर में मुल्तानी मिट्टी मिक्स करके उससे बनाए हुए थे। गाय देखिए वाइट पेंट करके कितनी सुंदर लग रही थी और ये जितनी भी मूर्तियाँ थी सबको कलर किया हुआ था और यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये गोबर और मुल्तानी मिट्टी से बनी हुई हैं। ये कैंडल देखिए, कैंडल के सांचे मुल्तानी मिट्टी और गोबर से बनाकर उसमें मोम भरा हुआ था। और अब ये देखिए गौ माता वाइट कलर करके कितनी सुंदर बनाई हुई थी, हंड्रेड रुपीज़ की थी। और ये लक्ष्मी गणेश जी, ये भी हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ के थे और ये कलरफुल दिए, ये तीस रुपए के एक दर्जन थे। और, और ये बनाए हुए थे हमारे गणपति बप्पा जी, देखिए कितने प्यारे कलर किए हुए थे। और ये थे गोवर्धन जी, कितने सुंदर कलर करके इनको सजाया हुआ था। तो फ्रेंड्स, हम सबने, हमारे ग्रुप के सभी मेंबर्स ने यहाँ से बहुत सारे दिए लिए और लक्ष्मी गणेश की मूर्तियाँ भी ली। फ्रेंड्स, यदि आपको भी मौका मिले तो आप भी वहाँ पर जाकर दीपावली की पूजा के लिए माँ लक्ष्मी और गणपति बप्पा की मूर्ति ज़रूर ज़रूर लेकर आएँ। Thank you.